देखिए 3.20 क्या कह रहा है, क्या वो कह रहा है given a resistor each of resistance R, how you you combine them to get the maximum resistance. उन्होंने कहा अगर रेजिस्टेंस आर रेजिस्टेंस के बहुत सारे रजिस्टर्स हैं, उन्हें कैसे कंबाइन करेंगे कि आपको मैक्सिमम करंट मिले। अरे भाई सिंपल सी बात है, सीरीज में करेंगे, R is equal to R one plus R two होता है, तो मैक्सिमम के लिए काहे में करेंगे, सीरीज में, और मिनिमम के लिए पैरेलल में करेंगे। ये तो पहला पार्ट ऐसा हो गया, इसमें दो पार्ट बना दिए। Minimum effect, what is the ratio of maximum and minimum resistances. देखिए एन रेजिस्टेंस को आपने जोड़ा, हमने मान लिया एन रेजिस्टेंसेस हैं, हमने मान नहीं लिया, शायद क्वेश्चन में दिया हुआ है गिवन एन रजिस्टर्स। तो अगर मैं आर सीरीज में जोड़ता हूँ, आर एस मान लेते हैं उसको, तो क्या ये रुपीज़ नहीं है, समझिए रुपीज़ की बात कर रहा है, तो ये, ये क्या होगा, आर प्लस आर प्लस कितने टाइम्स, एन टाइम्स। तो इसका जो सीरीज कॉम्बिनेशन का इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, एन आर। और अगर आर पैरेलल की बात करें, यानी ये तो हो गया इन सीरीज कॉम्बिनेशन, अगर हम बात करें इन पैरेलल कॉम्बिनेशन, पैरेलल तो वन बाई आर पैरेलल, नहीं वो एन बाई are कहाँ से आ गया, ऐसे ही आ गया डायरेक्ट है। जैसे किसी ने कहा आर्ट बना के आइए, सादा पेज जमा कराए, टीचर ने कहा क्या है, बोले हरी हरी मैदान गाय, ये कहीं इसमें कुछ नहीं, अरे बोले गाय हरी हरी मैदान, तो गाय क्या करेगी, चरेगी, चर के घर चली गई, सादा पेज रख दिया हमने। तो सब शॉर्टकट ना बताओ, वैल्यू निकालो इसमें, one upon R plus one upon R up to कितने टाइम्स, एन टाइम्स, तो this will come N upon R, तो आर पी क्या हो जाएगा, आर अपान एन, उल्टा हो जाएगा ना ये। अब आपसे क्या कहा इन्होंने, अब ये कह रहे हैं सीरीज कॉम्बिनेशन और पैरेलल कॉम्बिनेशन का रेशियो निकालिए। तो सीरीज क्या होता है, एन आर, और पैरेलल क्या होता है, आर अपान एन ऊपर जाएगा, तो ये एन स्क्वायर आ गया। यानी अगर मैं इनका रेशियो निकालूं R S is to R P is equal to N square is to one. अब ये रिजल्ट जो शॉर्ट क्वेश्चन आते हैं उनमें काम देता है कि 50 रजिस्टर हैं, उन्हें सीरीज में जोड़ा गया और पैरेलल में जोड़ा गया, सीरीज का इक्विवेलेंट इतना है, पैरेलल का कितना होगा। तो फट से आप देख लीजिएगा, R series upon R parallel is equal to N square upon one. R parallel का दिया हुआ है मान लिया 50 रेजिस्टेंस का, और आर सीरीज का पूछ रहे हैं और एन है 50 रजिस्टर हैं, रख दोगे अपने आप वैल्यू निकल आएगी। तो numerical के लिए इस रिजल्ट का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। लेकिन अगर ये क्वेश्चन आ जाएगा तो डायरेक्ट नहीं लिखेंगे, ठीक है। नोट करिए इसको।
अब इसका सेकंड पार्ट कह रहा है कि वन ओम, टू ओम, थ्री ओम के तीन रजिस्टर हैं और आपको इक्विवेलेंट इलेवन बाई थ्री चाहिए, तो ये अपने आप करिए कि तीन को कैसे एडजस्ट करें कि आपको कुछ पैरेलल में जोड़े जाएंगे, कुछ सीरीज में जोड़े जाएंगे। हम इसका सी पार्ट बताते हैं direct. C part, C part में इन्होंने कुछ रेजिस्टेंस दिए हैं। अब इन रेजिस्टेंसेस को देख लीजिए बनाए कैसे गए हैं। एक रिंग रिंग रिंग, कितने हैं, कितने हैं ब्रांच? एक दो तीन चार हो गए ना। अरे दादा, अरे वाह। पहले इसका मतलब समझिए कि कैसा बन रहा है। ठीक है, बन रहा है। इसमें ए से यहाँ से ये, ये रेजिस्टेंस जुड़े हुए हैं। भगवान जब हमको मिलेंगे तो उनसे शिकायत मैं करूंगा एक बार। ये जब मास्टर बनाना था तो दो चार चीज़ें नहीं ध्यान रखते करो। सर मा बाल नहीं, मुँह मा खाल नहीं, राइटिंग वो गंदी है, क्या बना दी हो। तो कहें ठीक अगले जन्म में बेटा तुमको सर में बाल, मुंह में खाल और दिमाग में नो माल भेजूंगा, सब्जी बेचना भी जा करके। तो कहेंगे ऐसे ठीक है। देखो पहली बात तो ये डायग्राम थोड़ा अजीब टाइप का बना हुआ है। ये ए है और ये बी है। ए बी के बीच में क्या निकालना है? क्वेश्चन कह रहा है determine the equivalent resistance of the following network. Equivalent resistance आपको निकालना है पहले पार्ट में, इसमें दो बने हुए हैं और यहाँ पर एक गोला गोला टाइप बना दिया गया है, यहाँ पर एक गोला बना दिया गया है। इसका गोला का मतलब क्या होता है? यहाँ ब्रेक है ये, मतलब यहाँ से करंट इस रास्ते में नहीं जाएगी, यहाँ से बढ़ जाएगी करंट, ये मतलब हुआ जाकर के, ठीक है, हैं? नहीं तो वो तो अलग की बात है ना। एनसीईआरटी में जा देखिए, एनसीईआरटी में क्या दिया है, एनसीईआरटी जरा लाओ। चलिए गोला नहीं बनाए मान लेते, छोड़िए छोड़िए छोड़िए, ये ठीक छोड़िए, अब गोला नहीं बनाते हैं, हो सकता है हमने किसी और किताब से कुछ नहीं बना हुआ है। देखो इसका मतलब यहाँ से करंट फिर भी ब्रेक हो जाएगी। अगर यहाँ ऐसे बना होता, ऐसे आके ये ऐसे छलांग लगा जाता, मतलब यहाँ पर अगर ऐसा कुछ बना होता, ये जैसे ऐसे बना होता, तो मतलब क्या हुआ, ये करंट अब एक जैसी जाएगी, ठीक है। और फिर ऐसा नहीं, ऐसा नहीं बना है इसमें, यानी यहाँ जुड़ा हुआ है तार, ठीक है। जब इंजीनियरिंग के उसमें जाओगे तो इसमें मेथड थोड़ा चेंज हो जाएगा। अब ए बी के बीच में आपको इक्विवेलेंट पोटेंशियल निकालना है, तो कहने को तो आपको यहाँ से करंट सप्लाई करनी पड़ेगी, और करंट सप्लाई करके ये दो भागों में ब्रेक हो जाएगी। बैटरी है नहीं, मैं इसको समझाने के लिए कर रहा हूँ। यहाँ पर करंट I one हो जाएगी, यहाँ पर करंट आई टू हो जाएगी। जरा देखिए ध्यान से, ये I one current, ये रास्ता तो एक ही है ना इधर, ये आई टू करंट यहाँ पर आएगी, यहाँ दोनों करंट क्या हो जाएंगी, मिल जाएंगी, फिर आगे बढ़ेंगी। तो पहले हम इसको सी ले लें, इसको डी ले लें, इसको ई ले लें। पहले हम ए सी ब्रांच लेते हैं, इसकी वैल्यू आर वन है, इसकी वैल्यू are to है, इसकी वैल्यू आर थ्री है, इसकी वैल्यू आर फोर है, और ए सी के बीच में जोड़ देते हैं इसको। यानी हम कौन सी ब्रांच ले रहे हैं, ए और सी के बीच में क्या हो रहा है, यहाँ पर सीरीज में दो रजिस्टर हैं और यहाँ पर सीरीज में दो, क्या डायग्राम है, डायग्राम भी सोच रहा होगा इनके यहाँ से बनाने के लिए हम बने थे, अभी तो बने थे तो क्या किया जाए, बनना तो हमारे यहाँ से पड़ेगा तुमको। ये ए है और ये सी है, ये है आर वन, ये है are to, ये है आर थ्री, ये है आर फोर। अब आर वन are to काहे में है, ऐसा सबकी वैल्यू कितनी है, सब वन ओम है, नहीं, ये वन ओम है, ये वन ओम है, ये टू ओम है, ये टू ओम है। तो पहले आर वन are to काहे में जुड़े हुए हैं, सीरीज में। तो पहले आप क्या निकालेंगे, equivalent resistance of R one and R two, क्या मान लीजिए आर फाइव मान लीजिए। अब सीरीज में अंडरस्टूड है, तो आर फाइव की वैल्यू क्या हो गई, टू ओम, यानी अभी दोनों तार मिलकर के एक तार बन गया, उसका रेजिस्टेंस कितना है, टू ओम। तो यानी, यानी कि ये पूरे दोनों तार मिल, मिल गए और ये दोनों तार बन कैसे गए, ये हो गया आपका आर फाइव, वैल्यू कितनी हो गई, टू ओम। ठीक है, अब यहाँ पे आइए, आर थ्री और आर फोर काहे में है भाई, करंट यहाँ ब्रेक हुई थी ना, आर थ्री और आर फोर, आर फोर काहे में है, ये सीरीज में है, और इनका इक्विवेलेंट, इट्स इक्विवेलेंट क्या मानेंगे, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना मानेंगे, आर सिक्स मान लीजिए, तो आर सिक्स की वैल्यू कितनी आएगी, फोर ओम, यानी ये दोनों तार एक तार बन गए, और दोनों मिला करके जब एक तार हम फोर ओम का लगाएंगे तो सेम रेजिस्टेंस वो देगा, यानी आर सिक्स हो गया फोर ओम। आर टू और आर, आर टू और आर, सॉरी, आर फाइव और आर सिक्स काहे में है, पैरेलल में है। नियम तो यह है कि आप रेजिस्टेंस ब्रेक करते जाओ और डायग्राम बनाते जाओ, नियम यही है। लेकिन अब कितने डायग्राम बनाएंगे, ठीक है, पता लगा कि एग्जाम में डायग्राम है, डायग्राम देखे सोल्यूशन मिल ही नहीं रहा है। ठीक है, तो आर फाइव समझाने के लिए है, आर फाइव और आर सिक्स काहे में है, पैरेलल में है और इनका इक्विवेलेंट कितना मान लें हम, आर सेवन, तो one upon R seven is equal to one upon R five plus one upon R six बोले तो one upon two plus one upon four बोले तो four LCM, two, two upon two plus one बोले तो थ्री अपान फोर। तो आर सेवन की वैल्यू कितनी हो गई, फोर अपान थ्री। ये इस ब्रांच का टोटल रेजिस्टेंस हुआ, इस, इस पूरे सर्किट का। उसी प्रकार से इस सर्किट का भी आर एट जो निकलेगा वो इतना ही निकलेगा, फोर अपान थ्री। इसका जो आर नाइन निकलेगा वो भी फोर अपान थ्री, इसका जो आर टेन निकलेगा वो भी फोर अपान थ्री। अब देखिए ये दोनों करंट मिल करके सेम इसमें दे रही हैं, तो ये तीनों काहे में है, सीरीज में है। तो जब इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालेंगे, इसका equivalent resistance, equivalent resistance of circuit, R of circuit, तो क्या करेंगे, जो आपका फोर अपान थ्री है उसको फोर टाइम्स कर दो तो सिक्सटीन अपान थ्री ओम का होगा। ठीक, अब आगे अगर आपको वी निकालना है, आई निकालना, जो भी निकालना है, अपने आप बैटरी दी होगी। ठीक, नोट करिए इसको। अच्छा, इसका एक और पार्ट है जो दिया हुआ है, वो ऐसे रेजिस्टेंस बना, ये ऐसे कुड़ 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 कुड़, फिर एक ऐसे रेजिस्टेंस है, फिर ऐसे रेजिस्टेंस है, फिर ऐसे रेजिस्टेंस है। तो क्या करंट कहीं ब्रेक हो रही है? तो सेम करंट फ्लो हो रही है ऐसे ही। तो जब करंट सेम होती तो कायम होता है, ये सीरीज में है तो अगर पाँच है तो फाइव आर हो जाएगा, तो ये तो ऐसे ही आ जाएगा। ठीक है, देखिए।